हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं कक्षा नाइन्थ का जो है सोशल साइंस, जो कि चैप्टर पहली है हिस्ट्री का। इसमें आज हम करेंगे the French revolution, यानी इतिहास का जो है चैप्टर फर्स्ट, फ्रांस की क्रांति। ये चैप्टर अत्यंत महत्वपूर्ण है जो बच्चे नाइन्थ क्लास में हैं और उनका एग्ज़ाम बहुत ही जल्द होने वाला है, उसी व्यू से जो है ये क्वेश्चन बनाई जा रही है। ठीक है, तो अच्छे से इसको सोचिए, समझिए और इसको नोट डाउन अपने कॉपी पे कीजिए, तभी जो है आप अच्छे एग्जाम में जो है अंक प्राप्त कर सकते हो। Tripan study centre का ये मानना है कि इससे अधिक कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो ही नहीं सकता और इससे अधिक कुछ आ नहीं सकता। आएगा भी तो इसी क्वेश्चन को जो है बना चढ़ा के दिया जाएगा। तो आप इस क्वेश्चन को अच्छे से जो है समझिए, सोचिए और विचार कीजिए। ठीक है, चलिए देखते हैं हमारा क्वेश्चन आज क्या है। Third question is the most important here. How did the France become a constitutional monarchy? There is an important question here. The one I repeat here. Third question, how did the France become a constitutional monarchy? The answer here in a 1791. 1791, the French Revolution, there is a National Assembly completed the draft of the Constitution. The draft of the Constitution, its main object was to limit the power of the monarch. The power is instead of the beginning concentrated in, in the hand of the monarch. We are now to the separated and divided between to the legislatures, the executive and the judiciary. Their constitution is also is a delegated through it was the duty of the state to protect the each citizen's natural right. In this way, the French become a constitution is a monarchy. You understand? There is the most important, the how did they become a constitutional monarchies? There in a 1791 National Assembly complete draft of the Constitution. The complete of draft of the Constitution of 1791. And there is a main object to the limit the power or monarch. The second point, their main object was to limit to the power of monarch, and the power instead to begin concentrated in the hand of monarch, and they are now separated the divided between two legislature, executive and judiciary. There is the most important. There is a constitution. In this way, the France become a constitutional monarchy. हमारा जो तीसरा क्वेश्चन है अत्यंत महत्वपूर्ण है कि फ्रांस एक संवैधानिक राजतंत्र कैसे बना।
आप समझ सकते हो कि फ्रांस एक संवैधानिक राजतंत्र कैसे बना। देखिए, संवैधानिक राजतंत्र बनने का मतलब होता है कि इसमें जो है सभी चीज़ें जो है विधायपालिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के अंतर्गत बनाया जाएगा, तो उसे हम संवैधानिक राजतंत्र के रूप दे सकते हैं। देखा जाए तो सतारह सौ जो है इक्यानवे में नेशनल असेंबली ने संविधान के जो है प्रारूप को पूरा किया। यानी देखा जाए तो फ्रांस की जो संविधान बनाया गया सतारह सौ इक्यानवे ईस्वी में जो बनाया गया, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था। कहते हैं सतारह सौ इक्यानवे में जो है नेशनल असेंबली में संविधान के प्रारूप तैयार किया, रूपरेखा तैयार किया गया। और इसका मुख्य उद्देश्य था राजा के शक्तियों को सीमित करना, क्योंकि आप जानते थे कि वहाँ फ्रांस में जो था राजा का राज होता था, लुइस सोलहवें का राज हुआ करता था। तो राजा का जो है शक्तियों को कम करने के लिए जो है संविधान ने एक असेंबली तैयार किया जो कि सतारह सौ इक्यानवे में की गई थी। और इसका मुख्य उद्देश्य था कि राजा को जो पावर दी गई है, जो शक्तियाँ दी गई है, उसको सीमित कर देना जरूरी था, नहीं तो राजा फिर से जो है मनमानी करने लग जाएगा। इसके लिए क्या किया गया कि शक्तियों को सम्राट के हाथों में केंद्रित करने के बजाय अब अलग कर दिया गया। यानी अब सम्राट के हाथों में शक्ति देने के बजाय उसको अलग कर दिया गया और इसको जो है तीन भागों में विभाजित कर दिया गया। कौन कौन से भाग थे? विधायक, कार्यपालिका और न्यायपालिका, यानी एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी और जो है एग्जीक्यूटिव। ये तीनों चीज चीज़ है बहुत ही महत्वपूर्ण है। कहते हैं हमारे भारत में ये तीन चीज़ जो है विद्यमान है, चाहे विधायक हो, कार्यपालिका हो, न्यायपालिका हो, ये अमेरिका में भी पाया जाता है। तो आप समझ सकते हो कि ये तीनों जो है राजा के हाथ में पहले हुआ करता था, लेकिन जब जो है संविधान तैयार किया गया फ्रांस को, तो उसको सतारह सौ इक्यानवे में, तो इसको जो है राजा के हाथों में ये शक्तियाँ न दे के ये शक्तियाँ जो है अलग-अलग कर दी गई। विधायपालिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच विभाजन कर दिया गया। संविधान ने यह भी घोषणा किया गया कि प्रत्येक नागरिक के प्राकृतिक अधिकारों की रक्षा करना राज्य का कर्तव्य होगा और इस तरह फ्रांस एक संवैधानिक राजतंत्र बन गया। यानी यहाँ पर देखा जाए तो ये क्वेश्चन ने साफ शब्दों में बता दिया है कि फ्रांस का संवैधानिक राजतंत्र कैसे बना। आपको पता होना चाहिए सतारह सौ इक्यानवे ईस्वी में नेशनल असेंबली में इसका जो है संविधान तैयार किया गया और इसका मुख्य उद्देश्य था कि राजा की शक्तियों को जो है सीमित करना था, कि राजा की जो शक्तियाँ थी उनको जो है अधिक न हो, मनमानी न करे, इसलिए जो है ये संविधान ने इस राजा के पास कोई शक्ति रहने नहीं दिया। जैसे भारत में भी आप देखोगे कि यहाँ के राष्ट्रपति जो होते हैं नाम मात्र के ही होते हैं, उनमें उनके पास सारी शक्तियाँ होते हुए भी वो उपयोग नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर सारा शक्तियाँ जो का उपयोग जो होता है प्रधानमंत्री करता है और इसके मंत्रिपरिषद द्वारा की जाती है। यानी भारत में राष्ट्रपति जो होता है नाम मात्र के होते हैं, लेकिन वही अमेरिका में चले जाओगे आप तो अमेरिका में राष्ट्रपति के पास बहुत सारी पावर दी जाती है और वहाँ पर जो है सारे पावर राष्ट्रपति के अंतर्गत ही निहित होती है। तो आप समझ सकते हो कि यहाँ पर कहना क्या चाहता है।
कि यहाँ पर जो था सतारह सौ इक्यानवे में ये घोषणा की गई कि भाई हमने क्या करना, राजा को शक्ति नहीं देना है, राजा तो फिर जो दुराचारी बन जाएगा, जैसे जो है लुइस सोलहवें हुआ करता था, वो सबको अत्याचार करेगा, लोगों को परेशान करेगा। इसलिए जो एक असेंबली संविधान बनाया गया जिसमें राजा के हाथों में सारे शक्तियां निकाल के जो है इसके जो है विधायपालिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका में विभक्त कर दिया गया, जिसे राजा जो है अपनी मनमानी नहीं कर सकता है। और इससे जो है एक और वचन बनता ली गई, यानी वचन ली गई कि इसके कर्तव्य की जो है हर एक राज्य रक्षा करेगा। और इस तरह जो है संवैधानिक राजतंत्र बना और काफ़ी महत्वपूर्ण बना। कहते हैं ये संविधान बहुत काफ़ी विस्तृत थी और बहुत ही काफ़ी इंपॉर्टेंट था, क्योंकि फ्रांस की क्रांति के बाद जो ये बनाई गई वो बहुत ही महत्वपूर्ण थी। दोस्तों इसी के साथ ये भी महत्वपूर्ण है कि हमारा टॉपिक खत्म हो जाता है। अगला क्वेश्चन फोर्थ क्वेश्चन होगा जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण होगा, उसमें जो है हम काफ़ी इंपॉर्टेंट करेंगे रेवोल्यूशन के भी पहले की कंडीशन जो है औरतों के उसके विषय में हम करेंगे जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। तो अगला चौथा क्वेश्चन देखना मत भूलिए, वो एग्जाम व्यू से अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कीजिए, जितना हो सके इस वीडियो को दूसरे बच्चों तक भी शेयर कीजिए, जिससे क्या हो दूसरे बच्चे भी लाभान्वित हो सके, यानी दूसरे बच्चे भी इसका जो है एग्जाम में अच्छे से नंबर प्राप्त कर सकें। क्योंकि कहते हैं अपना भलाई जो है साथ दूसरे की भलाई भी करना एक जग कल्याण की बात रहती है। ठीक है, अगर पहली बार वीडियो देख रहे थे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले।